भारत और England के बीच खेले गए वनडे मुकाबले में टीम India ने शानदार जीत हासिल करी है और टीम India की इसी जीत के साथ England को मुंह की खानी पड़ी है। अब गौर करने वाली बात यह है कि England के वो दिग्गज खिलाड़ी जो भारत के हार की भविष्यवाणी कर रहे थे, अब वो कहां मुंह छुपाए बैठे हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे England के उन दिग्गज खिलाड़ियों का रिएक्शंस जो वाकई में देखने लायक है। वैसे देखने लायक तो Pakistan का रिएक्शंस भी है जो भारत के युवा खिलाड़ियों को लेकर काफ़ी कुछ कह रहा है। भारत और England के बीच चल रही वनडे सीरीज को लेकर भी Pakistan ने कमेंट किया है। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे इन सभी के रिएक्शंस। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी हैं टीम India के बहुत ही बड़े फैन तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को दबाएं ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपके पास पहुंचे। अब ये जानने से पहले कि Pakistan के खिलाड़ी का क्या रिएक्शंस रहा है, लेकिन आइए उससे पहले जानते हैं England के दिग्गज खिलाड़ियों का रिएक्शन। भारतीय क्रिकेट टीम कप्तान विराट कोहली मैदान पर थोड़े आक्रामक रहते हैं और अपने इसी व्यवहार के लिए जाने जाते हैं। यही नहीं, कई बार किसी फैसले पर विराट कोहली एम्पायर के साथ बातचीत करते हुए नजर आते हैं। एम्पायर के इस तरह की बातचीत करने को लेकर विराट कोहली पर England के पूर्व क्रिकेटर डेविड लॉयड ने सवाल उठा दिए हैं। डेविड लॉयड विराट के इस व्यवहार के लिए पहले भी कह चुके हैं, एक बार फिर से उन्होंने विराट कोहली के इस रवैये की आलोचना करी है। डेविड लॉयड ने कहा, विराट कोहली का एम्पायर्स के साथ तकरार अपमानजनक है। साथ में ये भी कहा है कि जब विराट कोहली को मौका मिलता है तो वो एम्पायर्स पर दबाव बनाने की कोशिश करते नजर आते हैं। England के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के दौरान भी विराट कोहली एम्पायर के साथ बहस करते नजर आए थे। साथ ही में उन्होंने Suryakumar Yadav के आउट होने के फैसले पर भी अपनी नाराजगी जाहिर करी थी। डेविड लॉयड ने कहा, विराट कोहली को लगता है कि England के खिलाफ टी ट्वेंटी मुकाबले में Suryakumar Yadav का कैच पकड़ा तब England के खिलाड़ियों ने एम्पायर पर दबाव बनाया। उन्होंने कहा कि England के इस फैसले के लिए मैदानी एम्पायर नितिन मेनन पर दबाव डाला है या नहीं, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर जानता हूं कि विराट कोहली पूरे दौरे के दौरान एम्पायर्स पर दबाव डाल रहे हैं और उनका अपमान कर रहे हैं, उनसे बहस कर रहे हैं। लॉयड ने कहा, विराट जो कर रहे हैं उसके असर के बारे में नहीं सोच रहे हैं। अगर हर चीज़ आउट है, भले ही गेंद गिल्लियों को सिर्फ छू रही हो तभी भी आउट है, तो ऐसे में टेस्ट मैच दो दिन में ही खत्म हो जाएगा। एक वनडे इंटरनेशनल मैच चार घंटे में। तो कहीं ना कहीं डेविड लॉयड ने विराट कोहली के ऊपर सवाल खड़े किए हैं। तो वहीं माइकल वॉन जो टीम India पर तंज कसते रहते हैं, उन्होंने भी इस बार टीम India की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं। पूर्व इंग्लिश कप्तान माइकल वॉन ने प्रसिद्ध कृष्णा की जमकर तारीफ करी। पुणे में खेले गए वनडे मैच में कृष्णा ने चार विकेट झटके। क्रिकबज से बातचीत के दौरान वॉन ने कहा, एक बातचीत के दौरान वॉन ने युवा भारतीय खिलाड़ियों के प्रदर्शन का श्रेय पूर्व दिग्गज और नेशनल क्रिकेट अकादमी के मौजूदा डायरेक्टर Rahul द्रविड़ को दिया। वॉन ने कहा, भारत पर्दे के पीछे जो कुछ भी कर रहा है, मुझे पता है कि हम I P L को बार बार याद करते रहते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि Rahul द्रविड़ ए टीम के साथ डेवलपमेंट प्रोग्राम के जरिए इन खिलाड़ियों में सही मानसिकता पैदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा, इन सभी खिलाड़ियों को सिस्टम के जरिए अंतर्राष्ट्रीय टीम में लाया जा रहा है, जो कि दबाव वाला स्टेज होता है। भारत ने जो प्रणाली तैयार करी है उसका पूरा का पूरा श्रेय है और मिलना भी चाहिए। वो बिल्कुल सही काम कर रही हैं। उन्होंने आगे कहा, ये कहना आसान है कि टीम कल्चर अच्छा है कि विराट कोहली और रवि शास्त्री टीम में अच्छा कल्चर तैयार किया है, लेकिन खिलाड़ी हैं जो खुद पर भरोसा कर रहे हैं और अपना प्रदर्शन कर रहे हैं। तो युवा बल्लेबाज लगातार डेब्यू के दौरान अपने शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं और माइकल वॉन, Rahul द्रविड़ को इसके बारे में श्रेय देना चाहते हैं। लेकिन इसी बीच Pakistan के पूर्व कप्तान रमीज राजा ने भारत के क्रिकेट को लेकर काफ़ी कुछ कहा है। उन्होंने कहा, भारतीय क्रिकेट सिस्टम काफ़ी मजबूत हुआ है, आपके पास बेंच में कहीं बेहतर विकल्प मौजूद है। उन्होंने कहा, डगआउट का हिस्सा बनने का ये समय शानदार है। रमीज राजा ने कहा कि भारतीय क्रिकेट मैनेजमेंट शानदार काम कर रहा है। वो खिलाड़ियों को सपोर्ट करने के साथ ही उन्हें खुद को एक्सप्लोर करने की परमिशन देने का बेहतरीन काम कर रहा है। उन्होंने कहा, खिलाड़ियों को मैनेजमेंट द्वारा सपोर्ट किया जाता है और आपकी प्रतिभा यहाँ निखरती है। आपको निडर होकर खेलने का लाइसेंस दिया जाता है क्योंकि वो आपको टैलेंट और क्षमताओं पर विश्वास करते हैं। ये सीखने के लिए आप काफ़ी बेहतर है और डगआउट पर रहकर आप इस जागरूकता का फ़ायदा उठा सकते हैं। उन्होंने कहा कि महान डगआउट का हिस्सा बने युवा खिलाड़ियों के लिए शानदार क्षण, समय और चरण है। तो यहाँ पे आपने एक बात तो गौर करी होगी, भारत की आलोचना करने वाले दिग्गज भी अब भारत की तारीफ में जुट गए हैं और भारत ने उनको तारीफ करने के लिए मजबूर किया है। खैर, भारत के इस पॉइंट के लिए लाइक तो बनता है, अपना सपोर्ट लाइक करके दिखाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ कमाल कुछ धमाल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.